हद हो गई अब तो अगला प्रोजेक्ट दे ही दिया जाए सरजे प्रोजेक्ट देने से पहले मैं कुछ अर्ज करना चाऊंगा बक्ति रहो पहले प्रोजेक्ट में ये कहा गया कि प्रोजेक्ट छोटा है जल्दी खत्म हो जाएगा लेकिन वो पूरे तीन महीने चलता रहा दूसरे प्रोजेक्ट में भी क्लाइन्ट मीटिंग के 20 दिन बाद प्रोजेक्ट मिला और काम चुरू हुआ एक महीने बाद जबकि मीटिंग में मैंने थाबिद कर दिया कि डेवलप्मेंट में देरी नहीं है प्रोजेक्ट लेट मिला है और शेकर भी उत दिन सारे सच कहने ही वाला था कि प्रोजेक्ट मेनेजर ने फिर से अपनी चाल चल दी क्लाइंट नो रिस्पोंडिंग करके पाट टाल ली नहीं तो उसी दिन सर जी मुझे घर जाने की छुट्टी मिल जाती और आज आप फिर से प्रोजेक्ट दे रहे है इस प्रोजेक्ट से पहले गिठप की किसी कोड मैं पंगा आ जाएगा और मैं एक महिने के लिए फिर लटक जाओगा आप फिर से प्रोजेक्ट दे देंगे और इस प्रोजेक्ट से पहले कोई न कोई डेवलोपर रिजाइन मार कर चला जाएगा और इस तरह ना तो डेवलोपमेंट के लिए कोई रहेगा और ना ही छुट्टे मांगने वाला रह जाएगा तो सिर्फ प्रोजेक्ट और यही होता रहा है सर जी प्रोजेक्ट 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 मिलते रहे है लेकिन इंक्रिमेंट नहीं मिला सर जी इंक्रिमेंट नहीं मिला मिला है तो सिर्फ ये प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट के मैनेजर्स ने प्रोजेक्ट को चुटियों के खिलाफ एक हधियार की तरह इस्तिमाल किया है सर जी दो प्रोजेक्ट्स के बीच आफिस के बाहर ये छुटियों का धंदा करते हैं धंदा जहां HR पढ़ाए जाते हैं हुनी को सारे समाव से खिलाए जाते हैं और रह जाते हैं सिर्फ प्रोजेक्ट लोग इंजीनिरिंग के लिए अपनी जायधात बेच कर पढ़ते हैं और मिलते हैं तो सिर्फ प्रोजेक्ट और तो उन्हें अपने कहने जेवर या था कि मंगत सुत्र तक बेचे हैं बच्चों के लिए और उनके बच्चों को भी मिले हैं प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट एक्सकोड.net जावा में घुस घुस के कई सारे इंजेनियर्स खुद बन जाते हैं प्रोजेक्ट और उन्हें भी मिलते हैं तो सिर्फ प्रोजेक्ट इहाल पूरे हिंदोस्तान के कमजोर और सताय हुए इंजेनियर्स का है आज उन सब की नजरे आप पर गड़ प्रोजेक्टों के इंजेनियर्स तबाह नहों बर्बाद नहों झाल